सब्सक्राइब को बढ़न Shift पिन अयो प्रेंड वेलकरपूदीन क्लाशDS मैं रोहिनिवी कॉस्पेसल लेकि आई वेज दे कर living चिकंट पर अ मेंने एकी class में cover किये है और इनको मैंने restaurant तच दिया है restaurant style gravy हम घर पे कैसे easy बना सकते हैं यह मैंने इस class में सिख आया है तो चलिए मैं आपको दिखाते हो मैंने कौन कौन से dish इस class में cover किये है यहाँ चिकन लॉळी पॉप, रेस्टॉरंट में जाते ही हम स्टाटर में पहला और्डर जोते है जिकन लॉळी पॉप बच्चों से बड़ों तक सबका फेवरेट बार से बहुत क्रिश्पी हैं पौर अंदर से जुस्सी है और इनका टेस्ट भी ultimate है देखिए यह ओईली भी नहीं है चिकन लॉलिपॉप का प्रिमिज भी मैंने सीखाया है उसका यूज करके आप कभी भी आपका मन चाहे तो चिकन लाओ और उसका प्रिमिज का यूज करके आप चिकन लॉलिपॉप बना सकते हैं और उसे इजी स्टो ज्यादा खट्टा नहीं है इसकी भी टेस्ट को बैलेंस करके और कैसे आप बना सकते हो घर पे इजी वेसे यह क्लास में मैंने सिखाया है यह चिकन चिली अगें सबका फेवरेट डिस चिकन चिली देखिए इसका टेक्शर आप देख सकते हो इतना मस्ट टेक्शर है और टेस चिकन बंचरा ग्रेवी मेरी तो बहुत फेवरेट है और यह गोल्डन ग्रेवी है आप इसका टेक्शर देख सकते हो और यह एकदम टेस्ट में एकदम अल्टिमेट है आपको यह जरूर ट्राय करना चाहिए अगें एक टेंप्टिंग डीश चिकन तंदूरी चिकन से यह बहुत टेंडरी है जूसी है और बाहर से क्रिस्पी और यह सब घर के ही जो मसाले है घर में अवेलेबल जो चीज़े उनका ही यूज करके यह विदाउट तंदूर बिल्कुल रेस्टारंट स्टाइल में चिकन तंदूरी बनाई है नेक्से चिकन कड़ाई इसको भी बनाया घर पे ही और उसका यूज करके लिए मैंने सिखाया है कड़ाई चिकन और इसका टेस्ट तो एकदब मस्त है और हमारे घर में सबका यह फेवरेट है यह जो सारे डिशेश आपको दिख रहे है वो जो इसी अवैलेबल सामान रहता है उनका भी यूज करके बनाये गया है और इनको बहुत कम सामान का चिज़ों का यूज करके इनिक बनाया गया है और ये ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 मिनिट में ये डीशेज सारे डीशेज दिख रहे है वो रेडी हो जाते है उनकी एकदम easy procedure में, easy method में इसको कैसे बनाना है और हर कोई कोई भी इसे बना सकता है ऐसे कई से class में सिखाय गया है प्रेंट्स ये सारे डिशेश आप एक बार सिखो गया और घर में अपने बनाओगे तो आपको रेस्टोरन का कभी भी पसंद नहीं आएगा और ये सारे जो डिशेश आपको दिख रहे हैं वो मैंने एक ही क्लास में कबर किये हैं और मेरा ये ओनलाइन क्लास है online का मतलब यह मेरा face to face नहीं है इसके मैं आपको वीडियो दूँगी और most दूँगी वो देखके आपको ये dishes बनाने हैं और सीखने हैं और उसके बाद भी अगर आपको कुछ doubts है तो आप मुझे कभी भी call करके पूछ सकते हो फ्रेंड्स ये क्लास सीख के आप बाहर का order भी ले सकते हो ये मेरे क्लास की fees है 800 रुपीज और अगर आपको ये क्लास करना है तो आपको जो नीचे स्क्रीन पे नंबा दिख रहा है आप उसके call कीजिए और आगे भी मैं आपके लिए ऐसे अलग-अलग क्लास और डिशेस ले के आऊँगी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्स्राइब कीजिए थेंक्यू